प्लिक ऑन दा सब्सक्राइब बटन एंड प्रेस ऑन दा बेल आइकन तो वच मैं आल न्यू वीडियो तो महां सेन और एक कोशन पुछा था आप लोगों ने में एक्चुली वाट्साइब ग्रूप में तो तो मैं आपके साथ शेर कर रहा हूं एक कोशन पूछा गया था गे चाहिए भी कोशन बहुत मजदार है तो वह बात करेंगे निकालना के क्वेशन में क्या है कि यहां पर जो मतलब जो रोप है और एक बलून है उसमें मैक्सिमम पॉसिवल एजीमिंग अच्छा मैक्सिमम एलायवल वेट और वैलून मेटेरियल कितना हुन चाहिए और निका क्या लगेगा mg लगेगा जी तो हमें पता है क्या है 9.81 यह मास्वं मास्व कितना होगा मास यहां पर दो चीज़ पर है gli मास ओफ एर है और एक हमारे पास क्या आ गया बलून का मास कितना है मतलब वहाँ पर जो हमारे पास है हिलियम गैस है उसका मास कितना है वो निकालना है फिर दोनों के मास का डिफरेंस निकाल देंगे तो हमारे पास क्या जाएगा नेट मास आ जाएगा और उसका मल्टिपल कर सब्सक्राइब यहां पर एक चीज हम भूल रहे हैं कि मास अब हमें बता है density is equal to क्या होता है मास आपन वाल्यूम होता है हम क्या करेंगे देखिए मैं गरूंगा इसको थोड़ा RT is equal to mass upon volume यह क्या होता है density होता है समझ में आगया आपको density equal to हमारे पास क्या आगया अब हमें पता है basically density आगया pressure हमारे पास दे रखे question में क्या आगया 100 into 10 to the power 3 आजाएगा और R is equal to 289 आथा है और यहाँ पर T is equal to 288 Kelvin आगया तो हमारे पास ultimately after calculation calculation अगर हम calculation करते हैं तो कितना आता है लगवक 1.2 kc per meter क्यों आता है अब हम क्या करेंगे basically अब हम क्या करेंगे हमने row निकाल लिया इसका अब हमें पता है mass निकालना है यहां से density is equal to क्या होता है mass upon volume mass is equal to basically mass is equal to mass is equal to volume into density volume कितना है वहाँ पर दे रहा है 1.2 multiple कर देंगे किसके साथ हमारे पास 523.33 के साथ तो हमारे पास यहां पर density हमने 1.2 बूट कर दिया volume हमारे पास इतना दे रहा है तो हमारे पास कितना आ गया 628 kc के आसपास हमारे पास आ गया अब हम क्या करेंगे तो हमारे पास क्या गया मास ऑप एयर अब हम क्या करेंगे बलून के मास का बात करेंगे को इंट्रेस्टिंग पार्ट है अच्छा और एक बाद वाल्यूम कहां से आए बताना मुझे जरूरी है कि पहले मैंने कैल्कुलेशन कर वह इसलिए आपके साथ जल्दी शेयर कर रहा हूं इस बात को वॉल्यूम इस इकल टू क्या होता है चाब 4 by 3 by r q होता है तो 4 by 3 हम फूट करेंगे पाई हमारे पास क्या गया 3.14 र हमारे पास क्या गया फाइब उससा q करेंगे कैल्कुलेशन करने के बाद कितना गया 523.33 meter cube आ रहा है इसका volume इसलिए इस volume को हमने यहां पर use करा राइट अब चलते हैं हमारे पास कि density of helium is equal to same to same formula use करेंगे P upon RT यह चीज़े हमारे पास रहा है pressure कितना है 100 है और kilo पास के लिए 10 to 3 कर देंगे R is equal to 2080 और T is equal to कितना है 288 288 हमारे पास दे रहा है after calculation what we are getting 0.166 हमारे पास आ रहा है 9 आ रहा है यहां पर और density का इन्ट क्या होता है kg per meter cube सीड़े से हमें यूज़े करेंगे mass निकालने के लिए mass equal to density equal to mass upon volume mass equal to density multiple volume density कितना आ गया 0.669 volume कितना है just a second volume है 523.33 और दोनों multiple करने के बाद हमारे पास कितना आ रहा है 87.36 kg आ रहा है तो एक तो आ गया 87 वा गया और एक हमारे पास कितना आ गया था 628 kg दोनों का difference निकालेंगे पर आगे हम calculation करेंगे तो हमारे पास mass exactly mass उम्हाँ पर कितना लग रहा है 628 minus 87.36 तो हमारे पास कितना बच गया अगर हम calculation करेंगे तो 540.64 बच जाएगा kg तो mass आ गया हमारे पास अब निकाल सकते हम लोग कितना maximum maximum allowable weight होगा weight is equal to mass into g तो 540 minus 0.64 into 9.81 तो हमारे पास answer कितना आ जाएगा 5303.68 Newton हमारे पास आ जाएगा यह हमारे पास right answer है इस question के लिए question थोड़ा lengthy था और थोड़ा मैंने fast पता है because मेरे पास थोड़ा कम time में मुझे पता है तो guys hopefully question आपको समझ में आया और भी किसी भी topic में आप question problem आता है gate में आप मेरे को पूछ सकते हो I will try to make a video and share with you so guys thanks for watching thank you very much and subscribe to my channel if you haven't subscribe comment if you are getting any problem in anything so till then bye bye